मैं आपको एक cpc की कुछ चीज दिखाता हूं, थोड़ी सी, थोड़ा रुकना पड़ेगा आपको। देखिए एक मिनट रुकना। अगर ये बनाना चाहें एक डायग्राम बना लें आप। ए एक व्यक्ति हैं और बी दूसरे व्यक्ति हैं, दो व्यक्ति हैं। अब मैं आपसे बोलता हूं, आप लोग गांव और सब में रहे होंगे ना। अब हम देखिए, मेरा मानना यह है कि लॉ किताबों में नहीं है, लॉ लॉजिक में है। किताबों से तो सिर्फ हमें लिखना पड़ता है कि सेक्शन कौन सा है, ऑर्डर कौन सा है, राइट। और हम अपना मैक्सिमम प्रिपरेशंस कंपटीशन की या अपनी लाइफ में जब भी हम प्रैक्टिस में हैं, उन प्रोविजंस को याद करने में लगा देते हैं, इंस्टेड ये रियलाइज करने में कि वो लॉजिकली हमारे अंदर है। मैंने cpc इसलिए चुना था क्योंकि cpc को नॉर्मली बहुत बेकार सब्जेक्ट माना जाता है कि बहुत टफ है, याद नहीं होता, बहुत इतना बड़ा। अब अनफॉर्चुनेटली आप लोगों ने अभी नहीं पढ़ा, बट आई होप कि जब आप पढ़ेंगे, आई कैन प्रॉमिस अगर आपको ये याद रहेगा तो आप गारंटीड ये कहेंगे कि इससे आसान सब्जेक्ट भी कोई नहीं है। मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं। ए और बी दो लोग थे, लेकिन ए, आप गांव के सरपंच हैं, गांव के हेडमैन हैं, पंचायत। ए आपके पास आते हैं, लॉजिकली बताना मुझे, अब तो cpc पढ़ी नहीं आपको, लॉजिक ही है आपके पास, और तो कुछ है नहीं। एक वो मेरे पास मां है, वो भी तो होगा। बट अब आप लॉजिकली जब आप बताएंगे, ए आपके पास आया और उसने कहा कि सर मेरी एक प्रॉपर्टी है, लेकिन ये जो बी है ना, ये जो इस लाल रंग से बीच में दिखाया हुआ है मेरी प्रॉपर्टी का हिस्सा, ग्रीन वाली बी की है, लाल वाली भी मेरी है, येलो भी मेरी है, लेकिन इस रेड वाली के ऊपर बी अननेसेसरी इंटरफेयर करना चाह रहा है। मेरा प्लॉट है, उसका प्लॉट है, साथ में वो उसमें घुस रहा है। उसने आपको यह बात कही। अब आप मुझे बताइए, आप सरपंच हैं, आप नेक्स्ट चीज क्या करेंगे? आप बी को बुलाएंगे, ठीक है, एक बार एंटर करिए। देखिए जो अब ए ने शिकायत करी, ये हमारा ऑर्डर 6 और ऑर्डर 7 में लिखा हुआ है। प्लेंट, भाई कुछ कागज पे तो लिख के लाएंगे, कोर्ट में भी, कोर्ट में भी तो जाके यही होगा, बस फर्क यह कोर्ट में आप लिख के लाएंगे, पंचायत में तो आपने कहा त्राहिमाम महाराज, बट वहां जाके आपने लिख के लाएंगे, आप लिख के लाएंगे और आप ऐसे ही नक्शा भी लगाएंगे, यही चीज बताएंगे, राइट। ऑर्डर 6 और 7 में यही कहानी है। नेक्स्ट, अब आपने कहा बी को बुलाएंगे, भैया बी को कैसे बुलाएंगे? कॉल करके, नोटिस, नोटिस सम्मन कैसे जाएगा? सम्मन कैसे जाएगा भैया? हम उसके घर पे भेज देते हैं। कोई आदमी कहता है मैं पर्सनली लेने चला जाता हूं, पर्सनली भेज देंगे। तो हम ये सब कर सकते हैं, वो ऑर्डर 5 में है।
वो ऑर्डर फाइव में आप जो लॉजिकली बताएंगे, मैं आपको कह रहा हूं कि सब लॉ में यही है, आपकी हर चीज मैं लॉ में दिखा दूंगा। पर आप प्रॉब्लम क्या है, आप लॉ पढ़ के लॉजिक ढूंढते हैं, लॉजिक पढ़िए, समझिए, लॉ अपने आप आपके पीछे पीछे आ रहा है। अब आप बताइए कि बी आ गया, अब बी भी आके कुछ बोलेगा कि नहीं, या बी आके ऐसे रहेगा? देखिए दो बात होंगी यहां पे, ऑफिस ऑफिस देखते थे, ऐसा नहीं हुआ तो फिर दो बातें होंगी, तो या तो बी आएगा या बी नहीं आएगा। बी नहीं आ गया तो ठीक है, पर बी नहीं आया फिर दो बातें होंगी, right? Just to you know relax, थोड़ा पढ़ाई करते हुए। नेक्स्ट देखिए, जब वो आएगा तो अगर बी नहीं आ रहा, मैं नहीं आता, बी ने कह दिया कि कह दो सरपंच को मैं नहीं आता, फिर तो सरपंच को उस बात पे फिर एक ही सुन के फैसला सुनाना पड़ेगा कि नहीं, कागज देख के पड़ेगा कि नहीं? ये ऑर्डर नाइन में यही तो लिखा है भैया, ex parte proceeding, order nine में लिखा है भैया एक तरफा। मगर अगर दूसरी बात हुई और बी आ गया, बी आएगा तो बी भी तो अपनी कुछ सुनाएगा, आप सुनेंगे। अब अगर आप सुनेंगे तो ऑर्डर एट में ही तो है, रिटर्न स्टेटमेंट देनी है, कैसे होगी, क्या होगा, नहीं है। अब बताइए ए भी आ गया, बी भी आ गया, अब तो बी आया था, अब पंचायत में बी एक दिन ए ने आके अपनी कहानी कही, उन्होंने बी को बुलाया, बी ने अपनी बात कह दी। अब अल्टा, अगला स्टेप क्या होगा?
कंक्लूजन निकालेगा सरपंच।
कंक्लूजन से पहले हम क्या करेंगे? और क्या हम दोनों को इकट्ठे नहीं बुलाएंगे? क्योंकि मान लीजिए बी यहां पर आया, बी ये कहता है कि सर ये तो ए जो कर रहा है सब ड्रामा कर रहा है, ए का जो भी है ये सब ड्रामा है, ए के फादर ने मेरे नाम पर विल कर दी थी इस प्रॉपर्टी, इस वसीयत से इस प्रॉपर्टी का मैं ओनर हूं, राइट। अब वो कहता है कि मैं इस प्रॉपर्टी का ओनर हूं, बी अगर इस प्रॉपर्टी का ओनर है विल के थ्रू, बिल ने कोई नई बात कर दी ना अब ये, अब आप सरपंच हैं तो आप दोनों को बुलाएंगे कि नहीं? बुला के कहेंगे ना भाई ये तो तेरे बारे में ये कह रहा है भाई कि तेरे फादर ने तो इसके नाम पे वसीयत कर दी। यहां तक कोई डाउट है? देखिए जब वो दोनों को बुलाएंगे आज की डेट में, मुझे नहीं पता आप लोग गए हैं legal service authority, mediation, conciliation, arbitration, बहुत सुन रहे हैं इसके बारे में। भैया ऑर्डर टेन रूल वन ए में लिखा है भैया कंपलसरी करना है मीडिएशन। यही पंचायत भी कर रही है, हम भी करेंगे कि भैया मान जाओ, देखो गांव की बात है, फालतू बकवास मत करो, अगर करोगे देखो इज्जत खराब होती है, अपना भाईचारा है, right? This is the approach. Court भी यही कहेगी मान जाओ, क्या रखा है, कोर्ट में आओगे खर्चा बहुत होगा, कुछ नहीं रखा। लेकिन वो कहते हैं नहीं हम तो लड़ेंगे जी, मूछ की लड़ाई है।
पहले जब मैं ऐसे कहता था मूछ की लड़ाई, तब मूछ नहीं थी मेरी, एनीवेज, पर मेरी लड़ाई नहीं है। तो उन्होंने कहा मूछ की लड़ाई है, मूछ की लड़ाई। अब उन्होंने बोला अच्छा तो फिर ऐसा है, अगर ये बात है ना, फिर फाइनली बता क्या कहना है। ए कहता है कि जी मुझे फाइनली ये कहना है कि इसने मेरे प्लॉट पे कब्जा किया है। बी कहता है जी किसका प्लॉट, ये बात मैं मानता हूँ कि ये प्लॉट ए के फादर का था, पर ये विल से मेरा है और इस पे मेरा ही कब्जा है, राइट, मेरा ही कब्जा है। बी ने केस क्या डाला था कि भैया ए को रोका जाए, मेरे ए ने केस डाला था कि बी को रोको कि वो कब्जा ना करे। वो कह रहा है भैया कब्जा ही मेरा है, who this, no nothing, nothing doing. तो अब इसका मतलब इस सारे मुद्दे में अगर आप पंचायत के हेड हैं, अब आप क्या रियलाइज करेंगे इनके बीच में क्या झगड़ा डिसाइड करना है आपको, क्या झगड़ा डिसाइड करना है बताओ। प्रॉपर्टी का तो है, पर प्रॉपर्टी में क्या, इसमें मुद्दा क्या है? मुद्दा है ओनरशिप, दूसरा मुद्दा है पोजेशन, लेकिन तीसरा एक मुद्दा और आएगा क्योंकि बी ने कहा मैं विल के थ्रू, भाई वो वसीयत सच्ची है कि नहीं, राइट। जब हमने ये डिसाइड कर लिया कि मुद्दा क्या है, इस is called as framing of issues, कि झगड़ा क्या है, ऑर्डर 14। पहले ऑर्डर 12 था जहाँ पे एडमिशन और डिनायल किया था कि कब्जा है, वो ऑर्डर 12 था, वो ऑर्डर 12 था जब झगड़ा डिसाइड कर रहे थे, और अब ये ऑर्डर 14 है। ऑर्डर 14 आ गया समझ, इश्यू डिसाइड हो गए। अब हमें यह पता लग गया कि क्या साबित करना है कि भैया कौन मालिक है, किसका कब्जा है, विल सच्ची है कि नहीं, राइट। यहां तक कोई डाउट एनीवन? अब, अब ए को ये कहेंगे ना भैया अब ए बता भाई तू, तू साबित कर के तू कैसे है। ए कहेगा जी अच्छा मैं अभी बुला के लाता हूं, वो देखो जी जमाबंदी में तो लिखा हुआ है रिकॉर्ड में कि मेरे फादर के नाम थी और अब मेरे नाम आ गई। नक्शा लेके आएगा, गाँव के दो आदमियों को लाएगा कि जी देखो कितने दिन से तो मैं वहीं रह रहा था, ये सब चीजें हो जाएँगी। तो ये जब अपने वो लाएगा, ये विटनेसेस को लाना नहीं है, अपने गवाह लाएगा ना भाई, हाँ ना थोड़ा बताओ प्लीज। अगर वो अपने गवाह लाएगा, वो कहाँ लाएगा? ऑर्डर 16 में लिख लो, ऑर्डर 16 में बुलाएगा समनिंग ऑफ विटनेस। जब बी को बुलाना था तो ऑर्डर 5 था, अब अपने बंदे जब बुलाने की बारी आई, झगड़ा होता है ना, पहले हम खुद लड़ते हैं फिर कहते हैं रुक जा मैं बंदे बुला लूँ। जब बंदे बुलाने ऑर्डर 16 में, ठीक, ऑर्डर 16 भी हो गया। अब एक बात बताओ, ठीक है वो राइट है उसका कि तुम बंदों को बुलाओगे, पर क्या तुम अनलिमिटेड आदमियों को बुलाओगे? 10 साल लगेंगे, 20 साल लगेंगे, कुछ, कुछ तो कहीं लिखा होगा ना कि कितने मौके, कुछ तो लिखा होगा कितने मौके, राइट। तो ऑर्डर 17 में लिखा है कि भैया 3 मौके देने चाहिए नॉर्मली, नहीं तो अगर 20 साल ऐसे हुआ, 20 साल में 70 साल का ए था वो रहे ना रहे, फिर राइट। तो यहां पर ऑर्डर 17 आ गया। लेकिन अब ये सारी बात देखिए, पंचायत में तो मुंह जबानी हो जाएगी, लेकिन पंचायत में भी कुछ चीजें कागज से दी जाएंगी। लेकिन जब हम कोर्ट में होते हैं, कोर्ट में तो आपको पता है हम एफिडेविट देते हैं, ठीक है, गवाही लिखी जाएगी, कौन लिखेगा, कैसे लिखी जाएगी, वो लिखे ऑर्डर 18 में। ऑर्डर 18 में आ जाइए। अब ए ने अपनी सारी बात कर ली, जब ए ने अपना सारा एविडेंस ले आया तो आप मुझे बताइए अब इसके बाद क्या होगा? बी ले आएगा, बिल्कुल बढ़िया, देखिए आपको तो सब आता है। बी लेके आएगा, अब बी कहां से बुलाएगा अपने बंदों को? भाई 16 से ही बुलाएगा, गाड़ी तो एक ही है, उसी बिठा के लाने हैं, हमारे पास एक ही गाड़ी है, उसी में बिठा के लाने हैं। पहले ए ले आया ऑर्डर 16 में, हम भी ऑर्डर 16 में लाएगा अभी, अब बी बिठा के लाएगा ऑर्डर 16 में, और वो भी वही 17 में, और अपनी कहानी करेगा। अब दोनों की बात आ गई, दोनों ने अपनी बात खूब आपके आगे रख दी पंचायत के। अब आप क्या करोगे? फैसला कर दोगे या वो सनी देओल वाला तारीख पे तारीख? आप अल्टीमेटली क्या करोगे? आप फैसला कर दोगे। ऑर्डर 20 है वो, जजमेंट एंड डिक्री। अब आप रियलाइज करें, आपने तो सारा cpc कर लिया, मोटे तौर पर आपके लॉजिक से कोई भी चीज बाहर है इसमें। अब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट कर दूं हल्का सा, इफ यू अलाउ मी, ठीक है, प्लीज नेक्स्ट दबाने पर। देखिए, अगर ए जो था ये माइनर बच्चा था, अब ये 10 साल का बच्चा है, 12 साल का बच्चा है, तो अब बताइए 10-12 साल का बच्चा क्या ये सारा खुद कुछ कर सकता था पंचायत में? वो अब वो किसी को कहेगा ना जी मेरे चाचा जी हैं, ये बोलेंगे, गार्डियन और वो आएंगे। ये ऑर्डर 32 में तो लिखा है, छोटा बीबी हो सकता है तो वो भी यहीं आएगा, क्योंकि हम भेदभाव नहीं करते भाई साहब। जब हमारे पास एक ही गाड़ी थी, दोनों के बंदे बुलाने का ऑर्डर 16, तो ऑर्डर 32 में भैया दोनों के बुजुर्ग बुलाने की भी है। कहते हैं ना एक ही लाठी से हाँकते हैं सबको, बायसनेस नहीं है लॉ में। अब चलो चाचा भी आ गया, अब चाचा ने कहा माई बुला, मैं तो बहुत गरीब आदमी हूं, हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, हम तो मर गए, क्या करें, माफ कर दो कोर्ट फीस। अब आप कह रहे हैं कोर्ट फीस माफ कर दें। नेक्स्ट आपके पास ऑर्डर 33 आ गया, पॉपर सूट, इंडिजेंट, एप्लीकेशन लगाओ, होगी बात, भाई साबित कर दो गरीब हो, देख लेंगे, भाई हम बड़े आदमी हैं, कर देंगे माफ, पर साबित करो, ठीक है। अब यार ये भी हो गई कहानी। अब क्या हुआ, जब शुरू शुरू में जब ए आया अब ए ने तो कहा कि सर बी कब्जा कर रहा है, और बी ने क्या कहा कि कब्जा तो मेरा है। जब शुरू में उसने कहा कि कब्जा तो मेरा ही है, राइट, तो उससे पहले एक और बताता हूं, सॉरी। ए ने कहा कि सर बी को रोका जाए मेरे उसमें कब्जा करने से, जब शुरू शुरू में पंचायत में, तो उसने कहा कि भाई ठीक है ठीक है, उसको बुलाते हैं। उन्होंने कहा सर वो आ जाएगा, पर उसे जब तक तो कह दो वो मकान बना रहा है, रुक जाए, इंजंक्शन आ जाती है। ये ऐसे ये बात लॉजिकल है, हम इतना कह देंगे ना कि पर्पस डिफीट हो जाए। तो ये क्या है, नेक्स्ट ऑर्डर 39 रूल 1 एंड 2, जायज बात है, इंजंक्शन कहो कुछ मर्जी कहो, आपको हमने लॉ बता रहा हूं क्या है। और कोर्ट ने कह दिया आपके पंचायत में, आपने कह दिया कि भाई देखे भाई बनाना नहीं है, कह दिया आपने कि नहीं बनाना। अब डिसाइड हो गया, केस चल पड़ा। अभी हम बुला रहे थे भाई मान जाओ ना मान जाओ, रूठना मनाना चल रहा था, ठीक है ना। अब जब रूठना मनाना चल रहा था उस दौरान में बी जो थे वो भैया गुंडाई किस्म के आदमी थे। आपके भी पढ़ते होंगे क्लास में कि नहीं? हर जगह होते हैं, तभी तो ऐड आती है कि दाग अच्छे हैं। तो थोड़ा सा हम तो देखो नॉनसेंस थे बताए पहले, साइंस वाले बहुत इंटेलिजेंट होते हैं। एनीवेज, तो अब क्या हुआ कि भैया जब बी ने गुंडाई करके वहां पर मकान बना लिया, अब मुझे बताइए ए का जो केस था वो क्या था शुरू में? वो कब्जा करने से रोका जाए, पर अब उसने अगर मकान बना ही लिया तो अब ए क्या मांगेगा? क्या मांगेगा उसमें? मकान हटाए और फिर बनना बनाए। देखिए सिंपल परमानेंट इंजंक्शन में तो हम उसे रोक रहे थे कि ऐसा नहीं करना, मैंडेटरी इंजंक्शन में दो चीज हो जाएंगी, पॉजिटिव बात, एक उसे कहिए तोड़िए पॉजिटिव ड्यूटी, और नेगेटिव एंड रिस्ट्रेन हिम के आइंदा से ना कर दिए, ठीक। तो अब अगर ये बात करनी है तो उसको क्या अपना केस अमेंड नहीं करना पड़ेगा? नहीं तो उसने तो मांगा ही कुछ और था कि रोका जाए, केस का पर्पस डिफीट नहीं हो जाएगा। तो भैया इसी के लिए तो ऑर्डर 6 रूल 17 अमेंडमेंट ऑफ प्लीडिंग्स है, प्लेंट है, for this purpose only, for this purpose only, ठीक है। अब इसको बहुत मैं जस्ट आइडिया, बिकॉज हमारे पास टाइम कंस्ट्रेंट है, बट आपको अब लगा कुछ cpc कुछ मुश्किल है, अब इन्हीं चीजों को इलेबोरेट किया हुआ आगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट नेक्स्ट ये देखिए, सब वही चीजें।
जो आपको पढ़ाया है। और आप यहां से जाएंगे, आप पांच मिनट आंख बंद करके, जो मेट्रो वाले हैं वो तो मेट्रो में भी कर सकते हैं आंख बंद, जो गाड़ी चला के जाएं बाइक वो आंख बंद ना करें, वो आंख खोल के रखें। और आप जब उसको पढ़ेंगे देन यू विल रियलाइज कि आपको मैक्सिमम चीज याद हो चुकी है। और हमें जब बेसिक चीज समझ आ जाए ना तो हमें अंदर का तो फिर कुछ इशू ही नहीं है। ये मैंने इसलिए बताया कि आप लोगों की अप्रोच क्या होनी चाहिए पढ़ाई के लिए। आप मुझे बताइए जो मैंने चीज आई है इसमें से आप अभी बताइए, कम से कम आपको 50-60% अभी भी याद होगी, है कि नहीं? आपने cpc पढ़ी है जब के क्लास में, याद हो गई ना? फिर भी यह है पढ़ने का तरीका। कोई ऐसा है जिसने जूरिस्प्रूडेंस पढ़ी हो? कोई भी नहीं है। आपने पढ़ी है जूरिस्प्रूडेंस? इजी सब्जेक्ट है, टफ है?
जब पढ़ा था तब इजी लगा था, अब याद नहीं।
अब याद नहीं है, चलो छोड़ो, अगर तब इजी लगा था फिर आपसे पूछेंगे, अब आपने कह दिया अब याद भी नहीं, दोनों बात कर दी इन्होंने। अपने अपनी चीज को ऐसा नहीं कहना चाहिए, पर अब याद नहीं है, याद इसलिए नहीं है कि हमने फिर उस तरीके से नहीं पढ़ा, इसलिए याद नहीं है। मैंने जूरिस्प्रूडेंस ऑनेस्टली बता रहा हूं, लगभग लगभग लास्ट टाइम शायद छह साल पहले पढ़ा था, थोड़ा सा बचते बचाते। बट वहां पर ना ऑस्टिन की थ्योरी है, आपने नाम तो सुन लिया अभी तक के नहीं? ऑस्टिन, बेंथम, केल्सन, ग्रे। अब क्या क्या हम उसे पढ़ते रहते हैं, law is the command of sovereign, law is the command of sovereign. और वो क्या कह रहा है कि इंटरनेशनल लॉ, इंटरनेशनल लॉ तो कुछ भी नहीं है, इम्प्रॉपरली सो कॉल्ड। अरे ये क्या है, कस्टम, कस्टम तो कुछ नहीं है, ड्रामा। अब आप रट्टा मार रहे हैं ऑस्टिन ने ये कहा था, पर मैं आपको बताता हूं कि आपको अगर ये पढ़ना है, आप जब भी नेक्स्ट सेमेस्टर पढ़ेंगे, आज चैलेंज, अगर आप ऑस्टिन भूल जाओ तो विद इन फाइव मिनट्स आपको बताऊंगा, अगर आप ऑस्टिन भूल जाओ, आप मेरा नंबर भी बता के जाऊंगा, आप मुझे फोन करके गालियां दे देना बेशक। आपको बता रहा हूं अप्रोच क्या होनी चाहिए। ऑस्टिन है, ऑस्टिन अगर आपको थिंकर्स पढ़ने हैं सबसे पहले पढ़िए वो कहां से है, उसके जीवन को पढ़िए। ऑस्टिन इंग्लैंड से आया था, इंग्लिश किन दौर में था भैया, जब इंग्लैंड वर्ल्ड को रूल कर रहा था। एक बात बताओ, अब जो गुंडा है, इंग्लैंड गुंडा था उस टाइम, अब गुंडा आदमी जो बदमाश है वो क्या कहेगा? वो यही कहेगा ना कि जो मैं कह रहा हूं भैया मैं हूं यहां का दादा, बकवास नहीं, यही कहेगा। तो उसने भी तो कहा था भाई लॉ क्या है, यहां का कानून क्या है, जो अपन कहेगा वही आज का कानून है। Law is the command of sovereign, और यहां पे सोवरन कौन है? मैं। तो वर्ल्ड में उस टाइम इंग्लैंड क्या था? दादा था। वो कहता था कि लॉ क्या है, कमांड ऑफ सोवरन, जो दादा लोगों ने कह दिया। क्योंकि वो ऑस्टिन उस माहौल से था, तो क्या ऑस्टिन वही बात नहीं करेगा?
ऑस्टिन ने वही बात करी। अब उस टाइम इंग्लैंड अलग अलग कंट्रीज को अपना गुलाम बना रहा था कि नहीं? तो अब एक बताइए, इंटरनेशनल लॉ की आपको लगता है वो इज्जत करेगा? आप बताइए, वो इंटरनेशनल लॉ को कुछ मानेगा जब दूसरे पे अटैक करना है? इसलिए उसने कहा कि इंटरनेशनल लॉ है ना, वो लॉ ऑफ मोरालिटी है, बकवास है, हम ना मान रहे उसे, ले जाओ इसको, चलो उठाओ। फिर अब आप मुझे बताइए, मैं हूं, कोई आके मुझे कहे सर यहां तो ना ऐसे होता था, होली पे ऐसे करते हैं, और मैं यहां का गुंडा हूं, मैं क्या कहूंगा? ये कस्टम वस्टम कुछ नहीं, ठीक है, हम कह रहे हैं ना जो सोवरन ने कह दी कह दी, कस्टम क्या है, कुछ ना है, बकवास ना करो, चलो यहां से अब। तो भैया वही बात उसने कही कि कस्टम्स भी हैं, उसको भी वो लॉ नहीं मानता, they are not law properly so. इसके अलावा बेंथम की थ्योरी में कुछ भी नहीं है।